Hello guys, welcome back to my new videos में बात करेंगे हम निफ्टी बैंक के बारे में। कल किस तरीके से प्लानिंग कर सकते हैं। आज मॉर्निंग में बढ़िया मोमेंटम आया, लेकिन तीन बजे के आसपास कुछ खास नहीं देखने को मिला, साइडवेज मार्केट हो गया था। तो क्या आज ट्रेड दिए, कैसे ट्रेड चले, आपको क्या बताया था, सब के बारे में हम बात कर लेते हैं। एंड उसके बाद आपको अपने मेंबर्स का प्रॉफिट दिखाता हूँ और कल का प्लानिंग समझाता हूँ। तो यहाँ पर जाओगे तो ये हमारे मेंबर्स आज हमने काफ़ी सारे ट्रेड दिए, जैसे कि आप देख सकते हो एक दो तीन चार पाँच, टोटल पाँच ट्रेड और काफ़ी बढ़िया ट्रेड भी चले। दिखा देता हूँ। पहला ट्रेड BANK NIFTY में सौ पॉइंट ऑलमोस्ट चला। दूसरा ट्रेड निफ्टी में one is to one target, one is to one का मतलब होता है तेरह चौदह पॉइंट, दो चार पॉइंट की बात नहीं कर रहा हूँ। वन फोर्टी फाइव पे बाइंग था, one fifty eight point five का हाई बनाया। उसके बाद वन फिफ्टी थ्री पे बाय था निफ्टी फिफ्टी और अगेन ऑलमोस्ट वन सिक्सटी एट का हाई बनाया। वन इस टू वन इसमें भी क्लियर हुआ हमारा। उसके बाद हमने एक बजे के बाद काम किया जिसमें टू थर्टी एट का प्रीमियम ऑलमोस्ट तीस पॉइंट गया और उसके बाद निफ्टी फिफ्टी वन थर्टी सेवन का प्रीमियम वन सिक्सटी थ्री सिक्सटी फोर का ऑलमोस्ट वन इस टू टू। तो बढ़िया अच्छे से ट्रेड बने, उसके अकॉर्डिंग मेंबर्स के कुछ प्रॉफिट भी बन गए। तो ये आप देख सकते हो। आप लोग को ज्वाइन करना है तो पहले टेलीग्राम ज्वाइन करो डिस्क्रिप्शन से, यहाँ पर सब आपको मिल जाएगी डिटेल कि मेरे साथ कैसे कनेक्ट कर सकते हो। देखो मैंने आप लोग को स्कैल्प अपॉर्चुनिटी सुबह दी थी, सेम मैंने अपने मेंबर्स को ये दिया था एंट्री अबव दो सौ पच्चीस सैंतालीस हज़ार दो सौ के कॉल में, जिधर सौ पॉइंट का मूव आया। सेम मैंने आपको भी बताया था BANK NIFTY में सैंतालीस हज़ार चार सौ पचास के ऊपर कॉल साइड में जाना है और दो सौ अस्सी के नीचे पुट साइड में जाना है, ठीक है। तो देख लेते हैं कहाँ पे क्या आ, हमको मिला। एक सेकंड दो, दो सौ अस्सी के नीचे आई थिंक हम मॉर्निंग में गए ही नहीं, बताऊंगा आपको। दस बजे के आसपास मैंने ये दिया है और दस दस पे दिया है सैंतालीस हज़ार चार सौ पचास। अब देखो कॉल साइड जिसने होल्ड किया होगा ना उसका क्या बना होगा वो बता देता हूँ मैं। और पुट साइड में अगर आप नोटिस करोगे, एक सेकंड दो मुझे तो बता देता हूँ, ठीक है, सो that आपको समझ में आ जाए, इंपॉर्टेंट है समझना। सो, पहला अगर आप देखोगे सैंतालीस हज़ार दो सौ अस्सी का लेवल ये रहा, यानी कि मैंने इस लेवल के नीचे दिया था जो तो गया नहीं, यानी कि ये तो हो गया हमारा कैंसिल। अब आ जाते हैं चार सौ चालीस चार सौ पचास के ऊपर, यानी कि इस लेवल के ऊपर, यानी कि ये जो आपको छोटी सी एक रेड कैंडल देखने को मिल रही है, यहाँ पर मैंने आपको ट्रेड बताया, ठीक है। आप देख सकते हैं ये चार सौ चालीस का लेवल है और ये कैंडल भी वहीं पर बनी हुई है, यानी कि इसके ऊपर आपको लेना था। अब यहाँ से अगर आप पहली कैंडल को माने, जो कि मैं जनरली बताता हूँ, तो ये गया कहाँ तक, चार सौ पचास से लेके पाँच सौ बीस, पहली ही कैंडल, ठीक है, यानी कि सत्तर पॉइंट का आपको सीधा मूव मिला। और यही मूव मैंने अपने मेंबर्स को भी कैप्चर कराया, कुछ नया नहीं कराया, बस उनको मैं स्ट्राइक प्राइस के साथ देता हूँ बिकॉज वो मेरे प्राइम मेंबर्स, और ये अलाउड नहीं है, इसलिए मैं इधर आपको कॉल टिप्स के चक्कर में नहीं देता हूँ क्योंकि वो गलत है। अगर आप स्ट्राइक प्राइस सेलेक्ट नहीं करना जानते हैं, यानी कि पहले आपको समझने सीखने की ज़रूरत है। लेकिन अगर आप इसको होल्ड कर लेते मान लीजिए, तो क्या आपका स्टॉप लॉस जाता? नहीं जाता, ठीक है। मार्केट नीचे आया, मार्केट ऊपर गया और यहाँ तक मार्केट आपको बढ़िया मूव मिला, ठीक है। आइदर आपने बुक किया होगा तो ये बुक किया होगा, आइदर जब यहाँ पर मार्केट दोबारा आया आपने फिर से बाई किया होगा, तो आपके पास चांस था पैसा बनाने का, सिंपल सी बात ये है, ठीक है। और हमने अपने मेंबर्स को यहाँ पे ट्रेड दिया, यहाँ पर भी स्कैल्पिंग में अपॉर्चुनिटी दी और उसके बाद यहाँ पर भी हमने अपॉर्चुनिटी दी जो 30 पॉइंट का अपॉर्चुनिटी बना था, लेकिन प्रीमियम में ज़्यादा मूव नहीं आया। तो ठीक ठाक हमने आज के दिन काम करवाया अपने मेंबर्स से, जो आप देख सकते हैं हमारे टेलीग्राम पे लिंक डिस्क्रिप्शन में। सब कुछ मैं आपको दिखाता इसलिए हूँ सो that आपको समझ में आए। प्रॉफिट और लॉस दिखाना अलग चीज़ है, मैं चाहूँ तो वो ना भी दिखाऊँ, लेकिन अभी नया हूँ तो वो दिखाना पड़ता है, आप लोगों को बार बार प्रूफ करना पड़ता है। लेकिन मैं अब आपको क्या दिखाता हूँ, ट्रेड्स दिखाता हूँ सीधा कि मैंने क्या ट्रेड्स दिए, सो that आपको समझ में आया कि ये इस बंदे ने ट्रेड दिया, ये ऐसा चला, इसमें इनका एस एल हंट हुआ या इसमें इनका पहला टारगेट मिला, दूसरा टारगेट मिला या क्या हुआ, ठीक है। तो ये तो बात हो गई, आज हमने बढ़िया काम कर लिया। अब पॉइंट आ जाता है कि कल का क्या करें। तो देखो मार्केट अभी भी सेम रेंज में, अगर आप थोड़ा सा इसको पीछे जाओगे तो अब यहाँ पे देखो, एक सेकंड दो मुझे, ये तो हमारा आज का काम हो गया तो इसको हम हटा देते हैं। अब इसकी अगर हम बात करें तो ये एक कितने दिन से रेजिस्टेंस एरिया में चल रहा है, देखो आप, ठीक है, वन टू थ्री, तीन दिन से हमारा बैंक निफ्टी बहुत ही बुरी तरीके से इस एरिया में फंसा हुआ है। ओके, तो अभी हमारा प्लान क्या है, हमारा प्लान पहले भी सेम था, सैंतालीस हज़ार सात सौ के ऊपर हमको कॉल में बढ़िया मूवमेंट मिल सकता है, हमारा मार्केट अड़तालीस हज़ार जा सकता है, यानी कि ये वाला लेवल, इसके ऊपर हमें अच्छा देखना है कि कहाँ पर ट्रेड बन रहा है, तो हम बढ़िया फोर्टी एट थाउजेंड के लेवल तक जा सकते हैं। तीन सौ पॉइंट का मूव मुझे दिख रहा है। लेकिन अगर ऐसा नहीं होता है, मार्केट वापस से नीचे आ जाता है, तो फिर हम क्या करेंगे, तो फिर हमारे लिए इम्पोर्टेंट है सैंतालीस हज़ार पाँच सौ का लेवल, ठीक है। यहाँ पर जो लोग भी बायर्स हैं वो लोग फंसेंगे तब जब मार्केट इसके नीचे निकलेगा, एटलीस्ट यहाँ तक आए। लेकिन हम थोड़ा एंट्री में अपना देखेंगे कि किस तरीके से हमारी एंट्री बन पा रही है, तब हम इसके नीचे सैंतालीस हज़ार पाँच सौ और सैंतालीस हज़ार चार सौ पचास के नीचे ट्रेड प्लान करेंगे और ट्रेड प्लान करेंगे हम सैंतालीस हज़ार तीन सौ के लेवल तक, यानी कि नीचे मुझे दिख रहे हैं दो सौ पॉइंट, ऊपर मुझे दिख रहे हैं तीन सौ पॉइंट, तो इनके लिए हम प्लानिंग करने वाले हैं। सो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। देखो हम बहुत ही सिंपल तरीके से काम करते हैं। कल भी मैंने आपको बोला था कि अगर वीडियो के अकॉर्डिंग जाना है तो इन लेवल्स के आपको नीचे जाना है, लेकिन मार्केट ऑलरेडी नीचे ओपन हुआ। अगर मान लो मार्केट हमारा इस एरिया में कल ओपन होता है तो हम यहाँ पे थोड़ा सा अवॉइड करेंगे, देखेंगे कि मार्केट किधर निकलना चाह रहा है, तब हम काम करेंगे, ठीक है। देखो मैंने आपको बोला है ये एरिया बहुत रिस्की, लेकिन मैंने इसके अंदर भी ट्रेड बनवाए, लेकिन ये सारे ट्रेड ना लाइव मार्केट में ही बन सकते हैं। ऐसे मैं पहले आज बता के नहीं जा सकता कि आज मैं आपको बता दूँ और कल वो आपका एग्जीक्यूशन एकदम सक्सेसफुल हो जाए, वो थोड़ा मुश्किल है। तो आपको इसीलिए बोलता हूँ कि टेलीग्राम पर रहो ताकि ये जो आज आपको मूव दिया, अगर आप यहाँ पे होते तो आप पकड़ पाते, तो वापस से पकड़ पाओ। मैंने कल भी आपको ये चीज़ समझाई थी, ये वाला एरिया मैंने कल आपको बोला भी था कि मार्केट यहाँ पे ट्रैप किया है, जो पुट साइड में गए और वापस से मार्केट ऊपर निकल गया। सेम चीज़ आज भी तो किया है। तो ये चीज़ आपको समझनी चाहिए, आप किस तरीके से इसका एग्जीक्यूशन करते हो वो इंपॉर्टेंट है। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, टेलीग्राम को ज्वाइन करो, कमेंट सेक्शन में जो पूछना है मेरे से पूछो। बाकी हम कल मिलते हैं और ज्वाइन करो जल्दी जल्दी। Thank you so much.